भारत अस्टेलिया टेस्ट सिरीज से पहले टीम के खिलारी ने अचानक ले लिया सन्यास सदमे में है फैंस भारत और अस्टेलिया के बीच चार मैचों की टेस्ट सीरीज शुरू होने से दो तिन पहले ही एक बरी खबर सामने आई है जिसमें किर्केट फैंस को मायूस करके रख दिया है भारत और अस्टेलिया के बीच नागपूर में नौ फरवरी से शुरू होने वाली पहले टेस्ट मैच से पहले अस्टेलिया के पिसफोटक पलेबाद रौण्ज फिरिंच ने अचानक इंटरनेशनल किर्केट से सन्यास का एलान कर दिया है रॉंज फिरिंज के अचानक इंटरनेशनल किर्केट से सन्यास की खबर सुन का उनके फैंस सद्वे में है और साथ कंगारू खिलारी भी हैरान है रॉंज फिरिंज के अंतराष्टिय किर्केट से सन्यास की घोसना की 36 वर्षी अस्टेलिय किर्केट से 46 T20 अंतराष्टिय मैच में कप्तानी की वे इकलोते अस्टेलियाई खिलारी हैं उन्होंने 46 T20 में टीम की कप्तानी की उन्होंने 5 टेस्ट 146 वंडे और 103 T20 मैच खेले है अपने सन्यास को लेकर उन्होंने कहा कि मुझे इस बात का असास है कि मैं अब 2024 का T20 वर्ल कॉप नहीं खेल पाऊंगा